हेलो एवरीवन दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Natural Life में। दोस्तों, आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ newborn बेबी के लिए बहुत ही प्यारी सी दो चीज़ें। इसके लिए मैंने डबल फैब्रिक लिया है nine by five point five inch का। अब इसे हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे दो बार और यहाँ एक साइड ऊपर से हमें कर्व शेप देना है। कर्व शेप देने के बाद हम इसे कट कर लेंगे। अब साइड से जो जॉइंट है उसे भी कट करके अलग कर लेंगे। तो देखिए ये हमें इस तरीके के चार मिल गए हैं, चार हिस्से मिल गए हैं। अब दो दो हिस्सों को हम इस तरीके से रखकर यहाँ पर राउंड में सिलाई कर लेंगे। तो यहाँ पर ये मैंने सिलाई कर ली है। अब इस तरीके से इसे हम थोड़ा सा टर्न करके यहाँ पर भी डबल फोल्ड करके ओपन साइड है वहाँ पर भी सिलाई करेंगे। तो ये मैंने सिलाई कर ली है। अब हमें इलास्टिक लेनी है। इलास्टिक मैंने ली है सिक्स इंच की। आप अपने बेबी की कलाई का मेज़रमेंट लेकर इलास्टिक ले सकते हैं, आपको जितनी भी लेनी है। और आप यहाँ पर जो भी कलर या जो भी फैब्रिक यूज़ करना चाहते हैं वो अपनी पसंदगी के करके खुद बना सकते हैं। और ये डीआईवाई बहुत ही ज़्यादा इजी होता है और ये हर बच्चे के लिए ज़रूरी भी होता है। तो अब इस तरीके से देखिए इलास्टिक को हमने अटैच कर लिया है और पूरा में हम यहाँ पर खींचते हुए इलास्टिक को लगा लेंगे। तो ये मेरा एक हाथों के लिए ग्लोव्स रेडी हो चुका है। तो आप इस तरीके से बच्चों के हैंड ग्लोव्स बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। अब मैंने एक और स्क्वायर फैब्रिक लिया है, तो इससे मैं 11 बाय 11 इंच का मेज़रमेंट है ये मेरा। अगर आप बड़ी साइज़ का बनाना चाहते हैं तो ये बड़ा रख सकते हैं। अब इसे इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे और यहाँ पर थोड़ा सा ओपन छोड़ना है, तो यहाँ मैंने मार्क कर लिया है। अब मैंने तीन स्ट्रिप ली है, एक जो बड़ी है वो है एट बाई टू इंच की दो स्ट्रिप और एक है फोर बाई टू इंच की। अब इन सभी स्ट्रिप को इस तरीके से हम फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। सिलाई करने के बाद इस तरीके से हम स्ट्रिप को यहाँ पर सेट करेंगे। तीनों स्ट्रिप को, जो बड़ी स्ट्रिप है वो ऊपर की साइड और नीचे की साइड हमें छोटी स्ट्रिप रखनी है। और ये देखिए जो गैप छोड़कर हम सिलाई कर लेंगे इस तरीके से, थोड़ी सी जगह में हमें सिलाई नहीं करनी है। यहाँ से हम फैब्रिक को सीधा करेंगे। सिलाई करने के बाद कोनों को इस तरीके से हम कट कर देंगे और यहाँ से हम इस तरीके से पलट लेंगे।
तो ये देखिए, ये इस तरीके से हमारा रेडी हो चुका है। अब यहाँ पर भी पूरे में हम एक सिलाई कर लेंगे तो जो ओपन था वो भी पैक हो जाएगा और ये पूरा अच्छे से मजबूत बन जाएगा। अब इस स्ट्रिप को हम इस तरीके से यहाँ नीचे की साइड फोल्ड कर लेंगे। तो ये देखिए, ये हमारा लंगोट बनकर रेडी है। आप इसे बेबी डायपर भी कह सकते हैं। तो अगर आप इस तरीके से घर पर बनाना चाहते हैं तो बहुत ही आसान है और आप अपनी पसंदगी के कपड़े से बना सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना, शेयर करना और आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना।
सो गाइस हम मिलते हैं ऐसे ही और यूज़फुल आइडिया के साथ। तब तक के लिए जय भारत।